Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Glamm Secrets और मैं हूं आरती शर्मा। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गई हूं hot and sexy saree draping, जो कि ब्लैक कलर की sari है। और ये जो कलर होता है ना, इसको पहनने के बाद अगर आपने प्रॉपर तरीके से पहनी है तो आप sari पहनने के बाद बहुत ही हॉट एंड सेक्सी लगेंगे। तो इसके लिए किन टिप्स का ध्यान रखना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये sari दिखा दूँ। बाय the way, इसका बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये इसका ब्लाउज़ है और ब्लाउज़ का जो कपड़ा है वो सैटिन का है, बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल फील नहीं होता है इसे पहनने के बाद, ठीक है। और sari जॉर्जेट की है जो कि ब्लैक कलर की है और इस पर इस जो वर्क हो रखा है वो सीक्वेंस का हो रखा है। तो मैं आपको पूरी की पूरी sari दिखा देती हूँ। ये एक पार्टी वेयर sari है, आप इसे डे डे टाइम पे भी पहन सकते हैं और नाइट टाइम पे भी पहन सकते हैं। दोनों ही टाइम पर ये sari बहुत ही प्यारी एंड स्टाइलिश लगती है पहनने के बाद। सो, ये आपने sari देख ली है। अब मैं आपको इसको ड्रेप करके दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, मैंने जो पेटीकोट पहना है वो मैंने शेवियर पहना है। लास्ट टाइम मैंने शेवियर नहीं लिया था, मैंने कॉटन का पेटीकोट पहना था, बट इस बार मैंने शेवियर पहना है। तो स, जो sari है उसका फर्स्ट पोर्शन हम राइट हैंड साइड तक करेंगे ऑलवेज, जैसे मैं आपको बोलती हूँ, और फिर लेंगे एक सर्कल, ठीक है। एंड येस, आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब भी आप sari पहनने वाले हों तो अपनी जो फुटवेयर है वो ज़रूर पहन लें। कई बार ऐसा होता है कि हम हील पहनते हैं और हील पहनने के बाद जो sari होती है वो बहुत ऊंची हो जाती है, बट अगर आप ये वाली टिप का ध्यान रखते हैं तो आपकी जो sari है वो आपकी हील के अकॉर्डिंग ही बंधती है, ठीक है। एंड आपको ना sari की जो लेंथ है वो अपनी हील को, मतलब जो आपकी फुटवेयर है इतनी रखनी है कि वो हाफ कवर हो जाए, प्रॉपर पूरा कवर नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। और ना ही अपने अपने पैरों तक लेंथ को रखना है, अपनी हील को हाफ कवर करना है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है वो है प्लीट वाला। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्लीट है मैंने बैक साइड से मैं लेके आई हूँ पल्ले को, एंड फिर अपनी राइट हैंड साइड के शोल्डर पे रख दिया है, ठीक है, सॉरी लेफ़्ट हैंड साइड के शोल्डर पे रख दिया है। और अभी हमने कैजुअली ही आ, मैंने यहाँ पे शोल्डर पे रखा है, इसको मैं बाद में सेट करूँगी। सबसे पहले हम कमर की प्लीट्स बनाना शुरू करेंगे। एंड यहाँ पर हमें सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि फैब्रिक जो है वो हमारा प्रॉपर सेट हो जाए, ठीक है। सो यस, यहाँ पर मैं लगा रही हूँ सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन का यूज़ कर रही हूँ जो कि एक छोटी सी आ, सेफ्टी पिन है, ज़्यादा बड़ी सेफ्टी पिन का यूज़ बिल्कुल भी ना करें।
ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं कमर की प्लीट्स पर, और कमर की प्लीट्स के लिए मैंने थ्री फिंगर्स आगे फर्स्ट प्लीट की लेंथ ली है, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब आप sari का प्लीट बनाना शुरू कर रहे हैं कमर वाला ख़ास तौर पर, तो जो फर्स्ट प्लीट है वो एकदम स्ट्रेट दिखनी चाहिए। देन उसके बाद आप जितनी भी प्लीट्स लेते हैं वो आपकर आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। आपको जितनी भी प्लीट्स आपकी sari में बन रही है आपको बना लेनी है। बाय द वे, अगर आपको sari की प्लीट्स बनानी नहीं आती है, चाहे वो कमर की हो या शोल्डर की हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उसके लिए वीडियो लेके आऊँगी। एंड कमेंट बॉक्स में एक कमेंट आया था लास्ट वीडियो पर कि पैंट स्टाइल saree Draping बताएं, तो गाइज़ मैंने ऑलरेडी अपनी चैनल पे saree draping pant style डाली हुई है। अगर आप चाहते हैं और और भी नई वीडियो तो मैं ज़रूर लेके आऊँगी। मुझे आपको जिस तरीके की भी saree Draping चाहिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दें। यहाँ देखिए बातों ही बातों में मेरी प्लीट्स बन चुकी है, बन के एक्चुअली रेडी हो चुकी है। और फिर उसके बाद मैं अपनी प्लीट्स को एडजस्ट करते हुए, सेट करते हुए, एंड ये भी आपको ध्यान रखना है कि जब हम जो sari का फैब्रिक होता है कमर के पास वाला, उसको हम सेफ्टी पिन लगाते हैं, तो जब हम कमर की प्लीट को अंदर टक करते हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि जो हमारा जो फैब्रिक है, जो मैंने हमने ऑलरेडी सेफ्टी पिन से सिक्योर किया था, वो नीचे की तरफ चला जाता है, जो कि बहुत ही ख़राब दिखाई देता है। तो उसे ज़रूर ठीक करना है, बिल्कुल उसे छोड़ना नहीं है, उसे साथ में लेते हुए ही प्लीट्स में पेटीकोट के साथ सेफ्टी पिन को सिक्योर करें। सो, अब यहाँ पर हम प्लीट्स बनाना शुरू कर रहे हैं, शोल्डर प्लीट्स। ओके, हमने कमर प्लीट्स कंप्लीट कर ली है। अब हमारे हैं शोल्डर प्लीट्स पर, एंड शोल्डर प्लीट्स के लिए आपको इस तरीके से जिगजैग करते हुए छोटी छोटी प्लीट्स बनानी है, राइट। आपने सही सुना। स्टार्टिंग में अब अगर आप छोटी छोटी प्लीट्स बनाते हैं तो एंड आते आते, जो कि मैं अभी कर रही हूँ, एडजस्ट कर रही हूँ, सेट कर रही हूँ, वहाँ पर जो प्लीट्स हैं वो आपकी लेंथ के अकॉर्डिंग, यानी आपको शोल्डर की जितनी लेंथ चाहिए, चौड़ाई चाहिए एक्चुअली, उतनी चौड़ाई की आपको प्लीट मिल जाती है और आपको प्रॉब्लम नहीं आती है। अगर आपने ये वाला टिप ट्राई नहीं किया ना कभी भी, तो ये वाला टिप ज़रूर ट्राई करना, आप बहुत ही खुश हो जाओगे इस इस वाली टिप को ट्राई करके। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने प्लीट्स अरेंज कर ली है। और ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जो प्लीट्स हैं ना, वो अगर अनइवन हो रही हैं, यानी बाहर की तरफ से दिखाई दे रही है, तो उन्हें अंदर की तरफ से ही एडजस्ट करना है। मेरे कहने का मतलब है कि आप चाहें तो प्लीट्स को छोटी बड़ी कर लें अंदर की तरफ से, बट जो शोल्डर पे जो प्लीट्स हैं वो बाहर की तरफ दिखाई नहीं देनी चाहिए, नीचे वाली प्लीट्स। फिर हम सेफ्टी पिन की हेल्प से इन्हें सिक्योर कर लेंगे ब्लाउज़ के साथ, ठीक है। ब्लाउज़ के साथ सिक्योर करना अगर आपको नहीं आता है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी एंड फुली डिटेल्ड वीडियो लेके आऊँगी जब ताकि आपकी जो प्रॉब्लम है वो क्लियर हो जाए। बट आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बस्ट एरिए के पास एकदम क्लीन दिखाना चाहते हैं तो बिल्कुल भी sari के प्लीट्स को ऐसे ना छोड़ें। मैं जैसे वन बाय वन करके सारी प्लीट्स को अरेंज कर रही हूँ ना, बिल्कुल आप वैसे कर लें। देन उसके बाद सेफ्टी पिन का यूज़ करते हुए उसे सिक्योर कर लें। तो आपका जो फ्रंट है बस्ट एरिया के पास वाला, वो एकदम क्लीन, स्मूथ और बहुत ही गॉर्जियस दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सेफ्टी पिन का यूज़ करते हुए उसे अच्छे से सेट कर लिया है। कई बार ऐसा होता है कि हम जो सेफ्टी पिन यूज़ कर रहे हैं वो आ, फ्रंट की तरफ से, मतलब फ्रंट से एकदम शार्प नहीं होती है, तो आपको ऐसी सेफ्टी पिन बिल्कुल भी नहीं लेनी है, अदरवाइज़ आपकी जो sari है ना वो ख़राब हो सकती है। तो ये आपको ध्यान रखना है आप जब भी सेफ्टी पिन लेते हैं, ठीक है। और अब आप देख सकते हैं कि मेरी जो sari है बातें हुई बातों में एकदम प्रॉपर तैयार हो चुकी है, मैंने पहन ली है। बस ज्वेलरी की कमी लग रही है ना, वो भी पूरी कर देते हैं। अब भी लीजिए आपके लिए, आ, देखिए मैंने ज्वेलरी भी डाल दी है। Sari के अकॉर्डिंग हमेशा जो भी आप वेयर करने वाले हैं उसी के अकॉर्डिंग ज्वेलरी ज़रूर पहने, ताकि आपका जो लुक है वो और भी प्यारा हो जाए। एंड ब्लैक sari के साथ तो वैसे ही सेक्सी लुक बनता है। सो येस, ये मैंने पहन ली है tight fitting sari. I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। बाय द वे इसका जो बाय लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी तक के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.